जमीन खरीद बिक्री को लेकर बड़ा बदलाव करने जा रही है Nitish सरकार। विधानसभा के मौजूदा सत्र में पेश होगा विधेयक। बिहार सरकार राज्य में जमीन की खरीद बिक्री को लेकर अब बड़े बदलाव की तरफ से आगे बढ़ने की तैयारी में है। राज्य में जमीन की खरीद बिक्री के साथ नक्शा भी अब बदल जाएगा। इसके लिए सरकार स्पेशल म्यूटेशन शुरू करने जा रही है। सरकार की तरफ से इसके लिए कानून में आवश्यक बदलाव भी किया जाएगा और इससे जुड़े विधेयक सरकार विधानसभा के मौजूद शीतकालीन सत्र के दौरान पेश करने वाली है। सरकार की तरफ से Bihar bhumi दाखिल खारिज संशोधन विधेयक सदन में पेश किया जाएगा। इसमें विधेयक के पास होते ही व्यवस्था में भी बदलाव हो जाएगा। नई व्यवस्था में खरीद बिक्री होने के साथ अमीन प्लॉट पर जाकर भू नक्शा सॉफ्टवेयर से संबंधित प्लॉट के खरीदार के मुताबिक उसका विभाजन कर देगा। उसका प्री म्यूटेशन स्केच बनाकर अंचल में इस काम के लिए बाकी की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इसके साथ ही जमाबंदी के आंकड़ों में परिवर्तन हो जाएगा। एक जमीन की खरीद बिक्री के बाद गांव का नक्शा भी अपडेट कर दिया जाएगा। जी हाँ, इसकी पूरी प्रक्रिया के बाद में प्लॉट का नक्शा शुद्धि पत्र के साथ अटैच कर जारी कर दिया जाएगा। हर जमीन की चौदही के बारे में पूरी जानकारी होगी। सरकार की तरफ से किए जा रहे इसमें नए बदलाव के बाद भूमि विवाद को कम करने में मदद मिलेगी। जब जमीन के बारे में सही सही जानकारी मुहैया रहेगी तो आपसी विवाद भी कम होंगे और लोग जमीन के मामले में ठगी के शिकार भी नहीं हो पाएंगे। अगर कोई व्यक्ति अपने प्लॉट का एक हिस्सा बेचता है तो म्यूटेशन के साथ उसका नक्शा भी मिलेगा। अब dakhil kharij के समय दस्तावेज के साथ जमीन के उस हिस्से का नक्शा भी जुड़ जाएगा जिसकी खरीद बिक्री हुई है। जमीन के बदले स्वरूप की चौदही भी दर्ज होगी। इस कानूनी रूप देने के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग विधानसभा के शीतकालीन सत्र में विधेयक ला रहा है। इसका नाम Bihar bhumi dakhil kharij विधेयक 2021 है। इससे विभागीय मंत्री रामसूरत राय पेश करेंगे। विधेयक के उद्देश्य में कहा गया है कि dakhil kharij के मौजूदा नियम में जमीन की वास्तविक स्थिति की जानकारी नहीं मिलती है तो कालांतर में ये भूमि विवाद का कारण बन जाता है। विधेयक के पारित होने के बाद बिहार विशेष सर्वेक्षण एवं अधिनियम 2011 एवं नियमावली 2012 में संशोधन हो जाएगा। जी हाँ, तो जमीन खरीद बिक्री को लेकर Nitish सरकार ने बड़ा बदलाव किया है।